चली बुलिटिन की शुरुवात करते हैं अंतिम संस्कार किया जाएगा आपको बता दी पूर्व सेम के लाश जोशी का आज निधन हुआ लंबे संबे से वो बिमार चल रहे थे और आज इनके अन्वे साल के उम्र में उनका निधन हो गया भोपाल के एक निज्यस्पताल में उन्होंने अंतिम सास ली तो सियासी सफर जान लेते हैं कैलाश जोशी का आपको बता दे कि 14 जुलाई 1929 को उनका जन्म हुआ था सैक्शनिक योग्यता की बात की जाया तो मैट्रिक पास थे कैलाश जोशी और डॉक्टर हैट गेवाल चारों से ये प्रभावित थे कैलाश जोशी की बारे में हम बात करें आपको बता दे उन्हीं से उक पश्पन में हार्ट पेपलिया नगरपालिका की अध्यक्ष भी रहे हैं और 1962 में पहले बार विधानसभा चुनाव लड़ जीत कर ये विधानसभा पहुचे थे 19 महिनों तक इमर्जंसी के दोरान जेल में भी रहे इमर्जंसी के बार चुनाव जीत कर मुख्यमंत्री बने थे कैलाश जोशी 24 जून 1977 को मुख्यमंत्री पद की शपत ली थी कैलाश जोशी ने मध्यप्रदेश के पहले गयर कॉंग्रस थी मुख्यमंत्री रहे थे कैलाश जोशी कई अध्यादेश लाकर कानून बना कर चर्चा में आय थी कैलाश जोशी खराव स्वास्त के चलते उन्होंने मुख्यमंत्री पद छोड़ा था दो बार मध्यप्रदेश विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष भी रहे थे कैलाश जोशी 1985 में भाजपा विधाक दल के नेता भी रहे थे कैलाश जोशी मध्यप्रदेश भाजपा के अध्यक्ष भी रहे जनसंग और समाजवादियों की पहली पसंद भी थे कैलाश जोशी आपको बता दे कि 1990 में नौवी विधानसभा के ये सद्दस भी रहे थे मध्यप्रदेश सरकार में वानिज उर्चा और उद्योग मंत्री भी रहे थे आपको बताए कि 1990 में भाजपा किसान मोचा के राष्टी अध्यक्ष भी रहे कैलाश जोशी 2004 से 2014 तक होपा से सांसर भी रहे तो आपको बता दे पहले गैर कॉंग्रोस से सीम थे कैलाश जोशी 6 माने तक मध्यप्रदेश के मुख्य मंत्री भी रहे और उनका स्वास्त खराब था और इसी की कारण उन्हें ये पद भी छोड़ना पड़ा हम आपको ये भी बता दे कि 2004 से 2014 तक भोपाल लोगसभा सीड से सांसत रहे हैं लंबे समय से बिमार चल रहे थी और आज 11 बचकर 24 निट पर उनका निधन हो गया भोपाल के निज़ी अस्पताल में उन्होंने अंतिम सास ली अंतिम संसकार की बात की जाये तो हाट पे पलिया में होगा और जन्म 14 जुलाई 1929 को इनका हुआ था पहले 11 कॉंग्र से सीएम रही है केलाश जोशी और आज इनका निधन हो गया लंबे समय से बिमार चल रहे थी और बिमारी के चलते ही उन्हें मुख्यमंत्री का पद भीच होना पड़ा था और अंतिम दर्शन क्लिन का पार्थिव देह जो है वो विजेपी कार्यले में रखा जाएगा और उसके बाद हाट पे पलिया में इनका अंतिम संसकार होगा